इस वीडियो इस मेड़ एंटर्टेन्मेंट पॉर्पॉस ओन्ली इट दोसंट मीन तो हर्ट एनी और दोंट टेक इट सिर्ट वाले तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपसे गुजारेश की वीडियो को लास्तक देखिए तो चले वीडियो को स्टाट करते हैं लेकिन उस प्रोड़क्ट का प्राइस हर कंट्री में अलग-अलग होता है चाहे वह चोटा से चोटा समान हो या फिर बड़ी से बड़ा समान क्यूं नहों तो इस वीडियो में हम जानेंगे रेड्मी वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पाला फोन लेंगे रेड्मी 9 जो कि इस फोन को इंडिया में रेड्मी 9 के नाम से लॉंच किया गया था जबकि यही फोन पाकिस्तान में रेड्मी 9C के नाम से लॉंच किया गया था यह फोन इंडिया में दो भेरेंट में लॉंच हुआ था 4GB RAM, 64GB ROM के साथ, दूसरा 4GB RAM और 128GB ROM के साथ, जबकि यही फून पाकिस्तान में सिर्फ एक variant में launch हुआ था, 3GB RAM, 128GB ROM के साथ, यह फून इंडिया में 3 color variant में launch हुआ था, और पाकिस्तान में भी SEM, 3 color variant में यह फून लॉञ्च हुआ था, बात करें इस phone के price की तो इंडिया में 4GB RAM और 64GB ROM का price 8999 रूपी है जबकि 4GB RAM और 128GB ROM का price 9999 रूपी है जबकि यही phone पाकिस्तान में 3GB RAM और 128GB ROM का price 18999 रूपी है इस डाटा को आपको देखनी के बाद लग रहा होगा कि पाकिस्तान में रेडमी फोन का प्राइस का उफी अधिक है पाकिस्तान के रेडमी फोन का प्राइस इंडिया के रेडमी फोन का प्राइस का लगबग दो गुना है बट आपको ये पता होना चाहिए कि हर देश का करंसी अलग-अलग होता है जिसे 1 इंडियन रूपी 2.14 पाकिस्तान रूपी के इक्वल रहा है यानि 8,999 इंडियन रूपी को अगर पाकिस्तान रूपी में कनभर्ट करें तो ये लगबग 19,268 रूपी होता है इस हिसाब से तो पाकिस्तान में इस फोन का प्राइस बिल्कुल सही है क्योंकि इस फोन का करेंसी कनभर्जन के बाद 19,268 होना चाहिए लेकिन ये फोन पाकिस्तान में 18,999 रूपीया में मिल रही है यानि लगबग 200 रूपीया सस्ता लेकिन आप कहोगे ये कैरोईग वाई इंडिया में ये फोन 4GB RAM वाला वहरेंट में मिल रहा है जबकि यही फोन पाकिस्तान में 3GB RAM वाला वहरेंट में मिल रहा है आपकी बाते बिल्कुल सही है लेकिन ज़रा ये भी तो देखिए इंडिया में 4GB RAM और 64GB ROM मिल रहा है जबकि पाकिस्तान में यही फोन 3GB RAM और 128GB ROM मिल रहा है भले ही पाकिस्तान के Redmi phones में RAM कम है लेकिन storage भी तो अधिक है हाँ एक बात ओर हर फोन पाकिस्तान में सस्ते हो ये जरूरी नहीं है कुछ फोन ऐसे भी है जो इंडिया में काफी सस्ते हैं तो आखिर कौन-कौन से फोन इंडिया में सस्ते हैं चलो अब हम आगे देख लेते हैं और अब हम जिस फोन को लेने वाले हैं उस फोन का नाम है Redmi Note 10 ये फोन इंडिया और पाकिस्तान में सेम नाम के साथ लॉंच किया गया था ये फोन इंडिया में दो वेरेंट में लॉंच हुआ था 4GB RAM, 64GB ROM के साथ, दूसरा 6GB RAM और 128GB ROM के साथ जबकि यही फोन पाकिस्तान में सिर्फ एक वेरेंट में लॉंच हुआ था 4GB RAM और 128GB ROM के साथ इंडिया में ये phone 3 color variant में launch हुआ था जबकि पाकिस्तान में भी Sam 3 color variant में launch हुआ था बात कर लेते price की तो इंडिया में 4GB RAM 64GB ROM का price 12,999 रूपी है जबकि 6GB RAM और 128GB ROM का price 14,999 रूपी है जबकि यही phone पाकिस्तान में 4GB RAM और 128GB ROM का price 32,999 रूपी है एक पर फिर आपको बता दू यहाँ पे आपको price में काफी difference देखने को मिल रहा होगा बट 1 रूपी इस इक्वल टू 2.14 पाकिस्तान रूपी जबकि 14,999 रूपी को अगर हम पाकिस्तान रूपीय में convert करें तो यह लगबग 32,114 रूपीय हो रहा है यानि हम यहाँ देख सकते हैं कि 14,999 रूपी को पाकिस्तान रूपीय में convert करने से 32,114 रूपीय हो रहा है जोकि पाकिस्तान में 4GB RAM और 64GB ROM का प्राइस 32,999 रूपीय के लगबग बराबर है लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि इंडिया में यह फोन 6GB RAM के साथ उपलब्द है जबकि पाकिस्तान में यह फोन सिर्फ 4GB RAM के साथ उपलब्द है इस हिसाब से तो इंडिया में यह फोन सस्ते हैं अगला फोन है Redmi 9 Power इस फोन को इंडिया में Redmi 9 Power के नाम से लॉंच किया गया था जबकि यही फोन पाकिस्तान में Redmi 9T के नाम से लॉंच किया गया था यह फोन इंडिया में 3 बहरियंट में लॉंच हुआ था 4GB RAM और 64GB ROM के साथ दूसरा 4GB RAM 128GB ROM के साथ तीसरा 6GB RAM और 128GB ROM के साथ जबकि यही फोन पाकिस्तान में सिर्फ एक variant में launch हुआ था 4GB RAM और 128GB ROM के साथ यह फोन इंडिया में 4 color variant में launch हुआ था और पाकिस्तान में भी तयाम 4 color variant में launch हुआ था बात कर लेते प्राइस की तो इंडिया में 4GB RAM और 64GB ROM का प्राइस 10,999 रुपी है जबकि 4GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 11,999 रुपी है जबकि 6GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 13,499 रुपी है जबकि यही फोन पाकिस्तान में 4GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 27,499 रुपी है तो अगर हम 11,999 रुपी को पाकिस्तान रुपी में कनबट करें तो यह लगबग 25,691 रुपी हो रहा है जबकि पाकिस्तान में 4GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 27,499 रुपी है यानि अगर हम इसका डिफरेंस निकाले तो यह लगबग 28,000 रुपी का डिफरेंस हो रहा है और यह डिफरेंस क्यों है यह हम थोड़ी देर बात जानेंगे अब हम अगला फोन लेने वाले हैं रेड्मी नौट टेनेस इस फोन को इंडिया और पाकिस्तान में सेम नाम से लांच किया गया था इस फोन को इंडिया में दो भेरियंट 28 Gb ROM के साथ दूसरा baru 8GB RAM और 128GB ROM के साथ इंडिया में यह फोन तीन कलर भेरेंट में लौठ हूआ था और पाकिस्तान में भी सैम 3 कलर हुआ पाकिस्तान मेंcendThere नाम भी ringing भी box city तो इंडिया में एकर बात था ऊनान को मा रंजु जबकि 8GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 39,999 रुपे है तो यहाँ पर आप सब क्लिरली देख सकते हैं कि 6GB RAM और 128GB ROM का प्राइस इंडिया में 15,999 रुपे है जबकि यही फोन सेम स्पेसिफिकेशन के साथ पाकिस्तान में इसका प्राइस 37,999 रुपे है तो अगर हम 15,999 रुपे को पाकिस्तान रुपे में कंवर्ट करें तो यह लगबग 34,255 रुपे हो रहा है यानि अगर हम difference निकाले तो यह difference लगबग 3,744 रुपे है यानि लगबग 4,000 अधिक है पाकिस्तान में नेक्स्ट और लास्ट फोन है MI11 Lite इस phone को India और Pakistan में Sam नाम के साथ launch किया गया था India में ये phone दो variant में launch हुआ था 6GB RAM और 128GB ROM के साथ तूसरा 8GB RAM और 128GB ROM के साथ जबकि यही phone पाकिस्तान में सिर्फ एक variant में launch हुआ था 6GB RAM और 128GB ROM के साथ बात करें price की तो इंडिया में 6GB RAM और 128GB ROM का price 21,999 रुपे है जबकि 8GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 23,999 रुपे है जबकि यही फोन पाकिस्तान में 6GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 43,490 रुपे है तो यहाँ पर आप सब क्लिरली देख सकते हैं कि इंडिया में 6GB RAM और 128GB ROM का प्राइस 21,999 रुपे है जबकि यही फोन सेम स्पेसिफिकेशन के साथ पाकिस्तान में 43,490 रुपे है तो अगर हम 21,999 इंडियान रुपे को पाकिस्तान रुपे में कनबट करें तो यह लगबग 47, 27,000 हो रही है लेकिन पाकिस्तान में यह फोन 43,490 रुपे में मिल रही है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कि किस देश में इस फोन की प्राइस कम है तो अब हम जान लेते हैं कि एक प्रोडक्ट हर कंट्री में उसका प्राइस अलग-अलग क्यों होता है विकास हर कंट् जाधा एस्टों तो राइट क्लिक कर रहें तोा फिरेंड्स यह थी आज की मिक्स एक्षण वीडियो वीडियो के बात करूंतों काफी बढ़िया वीडियू थी इंट्रेस्टिंग वीडियो थी काफी मज़ा आया देखके वीडियो कुछ फोन की प्राइज इंडिया में ज्यादा है तो कुछ फोन की प्राइज पाकिस्तान में ज्यादा है और इंक्लूडिंग टैक्सेस तो आपकी कह रहा है इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट करके ज चलिए आज की वीडियो यही कतम करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मिक्स रेक्शन के सत्थ